गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग SMS and email marketing अपनी WooCommerce और WordPress वेबसाइट्स में Omnisend के थ्रू कर सकते हैं। हम लोग इस वीडियो में Omnisend को एक्सप्लोर करेंगे। हम लोग स्टार्ट करेंगे एक WooCommerce स्टोर को बनाने से और उसके बाद हम लोग देखेंगे कैसे Omnisend का इस्तेमाल किया जाता है email marketing करने के लिए। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's get started. So guys मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में और जो पहला काम मैं करने वाला हूँ वो है एक WordPress वेबसाइट का बनाना। तो इस वीडियो में मैं एक WooCommerce स्टोर को सेटअप करूंगा और मैं Omnisend का इस्तेमाल करूंगा। Omnisend एक मार्केटिंग ऑटोमेशन प्लेटफॉर्म है ECommerce बिजनेस के लिए और सबसे बढ़िया बात इसकी ये है कि इसका सपोर्ट बहुत अच्छा है। इनकी डेडिकेटेड सपोर्ट टीम तीन मिनट के अंदर अंदर रिप्लाई दे देती है एंड अवेलेबल होती है twenty four seven three sixty five days. काफ़ी अफोर्डेबल प्राइसिंग है इसकी, लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि आप फ्री में स्टार्ट कर सकते हैं, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। इनके जो रिव्यूज़ हैं WordPress डॉट ओ आर जी पर वो काफ़ी बढ़िया है। मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ डिजिटल ओशन का। आप लोग चाहें तो किसी भी प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी वर्डप्रेस ऐप को बनाने के लिए। मैं सिंपली यहाँ पर डिजिटल ओशन की क्रिएट ड्रॉपलेट पर क्लिक करूँगा। क्रिएट ड्रॉपलेट पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर रीजन बैंगलोर चूज़ कर लूँगा क्योंकि मेरा सबसे नज़दीक बैंगलोर है। मार्केट प्लेस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर वर्डप्रेस का ऑप्शन आता है ऊपर ही, उस पर मैं क्लिक कर दूँगा। तो मुझे मार्केट प्लेस में वर्डप्रेस 6.4.1 ऑन उबंटू 22 चाहिए। इसके बाद मैं यहाँ पर बेसिक प्लान सेलेक्ट करके जो डिफ़ॉल्ट ऑप्शन है इनको सेलेक्ट करके आगे बढ़ूंगा और यहाँ पर मैं एक पासवर्ड चूज़ करूँगा। मैंने यहाँ पर एक पासवर्ड जो है वो सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद मैं इसका नाम रखूँगा Omnisend WordPress। तो ये सब करके मैं एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड चुन के क्रिएट ड्रॉपलेट पर क्लिक कर दूंगा और इसके बाद वेट करूंगा इस ड्रॉपलेट के अप होने का। अब एक बार ये ड्रॉपलेट अप हो जाती है तो मैं अपने टर्मिनल से इस ड्रॉपलेट में कनेक्ट कर पाऊंगा यूजिंग SSH। तो मैं सिंपली यहाँ पर SSH कर पाऊंगा इस ड्रॉपलेट में। तो SSH root at the rate और इसकी जो भी IPv4 मुझे मिलेगी वो मैं लिखूंगा और इसके बाद मैं पासवर्ड डाल के इसमें लॉगिन हो जाऊंगा। अच्छा, एक काम और मुझे करना पड़ेगा, मैं यहाँ पर एक डोमेन का इस्तेमाल कर रहा हूँ अपने स्टोर को बनाने के लिए, तो मैं उस डोमेन को भी पॉइंट करूँगा। कहाँ पर मैं डोमेन को पॉइंट करूँगा? इस IP एड्रेस पर। तो मैं अपने डोमेन को पॉइंट करने के लिए क्या करूँगा, सिंपली आऊँगा यहाँ पर और एक बार मेरी ये IPv4 जो कि मुझे मिल चुकी है वो मुझे मिल गई है, मैं यहाँ पर अपना जो पासवर्ड है वो डाल दूँगा। तो अभी ये ड्रॉपलेट अप नहीं हुई है, तो एक बार ये ड्रॉपलेट अप हो जाए इस पर मैं कनेक्ट करूँगा और इसके बाद पासवर्ड डाल के आई बी बैक। तो मैं यहाँ पर येस लिखूंगा और अपना पासवर्ड यहाँ पर डाल दूंगा और एंटर मारूंगा। जैसे ही मैं ये करूँगा मैं अपनी ड्रॉपलेट के अंदर आ जाऊँगा। अभी ये मुझसे डोमेन और सब डोमेन पूछ रहा है, तो मैं कोट्सवेयर डॉट इन यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर कोट्सवेयर डॉट इन लिखूंगा। यहाँ पर मैं अपना ईमेल एड्रेस डालूंगा और यूज़र नेम मुझसे पूछ रहा है, मैं यहाँ पर हैरी डाल देता हूँ। पासवर्ड भी मैं यहाँ पर हैरी डाल देता हूँ। ब्लॉग टाइटल में कोट्सवेयर डालूंगा and yes this information is correct. यहाँ पर वाई लिखूंगा और ये मुझसे कह रहा है कि अपना ईमेल एड्रेस डालो।
ईमेल एड्रेस डाल दूंगा and yes I accept the terms and यहाँ पर मैं H T T P S Codesware dot in और W W W dot Codesware dot in के लिए एक्टिवेट करना चाहता हूँ। तो ये सारी स्टेप्स जो है वो कंप्लीट हो चुकी हैं, which means कि अब मैं आ सकता हूँ कोड्सवेयर डॉट इन पर। तो मैं सिंपली यहाँ पर कोड्सवेयर डॉट इन पर आऊँगा और मेरी यहाँ पर एक बेसिक वर्डप्रेस वेबसाइट मुझे दिख रही है। मैं यहाँ पर डब्ल्यू पी एडमिन में जाऊँगा। नोट दैट मेरे पास एच टी टी पी एस भी आ गया है। मैंने यहाँ पर हैरी लिखा, हैरी लिखा और मैं लॉगिन हो चुका हूँ। मैंने इसका पासवर्ड बहुत सिंपल चुना था, बट आप लोग जो है पासवर्ड अपनी प्रोडक्शन वेबसाइट्स का बहुत अच्छे से चुने। अब मैं यहाँ पर प्लगइन्स में आऊँगा और Omnisend प्लगइन जो है इंस्टॉल करूँगा, बट उससे पहले मुझे इंस्टॉल करना पड़ेगा WooCommerce, क्योंकि मैं अपना एक WooCommerce स्टोर सेटअप करना चाहता हूँ। WooCommerce लिखूंगा यहाँ पर और इसके बाद WooCommerce को मैं इंस्टॉल करूँगा। WooCommerce कहाँ गए तुम, सिर्फ वू लिखता हूँ और यहाँ पर WooCommerce आ जाएगा, इंस्टॉल नाउ. तो मेरा WooCommerce जो है वो इंस्टॉल हो रहा है एक बार, and I am waiting for WooCommerce to load. यहाँ पर ये एक्टिवेट करने का ऑप्शन देगा, मैंने इसको एक्टिवेट कर लिया है। और इसको एक्टिवेट करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा WooCommerce का, तो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं इसको रीलोड करूँगा। जैसे ही मैं इसको रीलोड करूँगा आप लोग देखना यहाँ पर WooCommerce का साइड में एक ऑप्शन आएगा। यहाँ पर ये कह रहा है welcome to Woo, set up my store, I am just starting my business. मान लो मैं एक क्लोथिंग का बिजनेस करना चाहता हूँ और मैं यहाँ पर लिखूंगा क्लोथिंग एंड एक्सेसरीज और इसके बाद मैं कंटिन्यू करूंगा। कंटिन्यू करने के बाद मैं ये तीन ऑप्शंस को सेलेक्ट करके आगे बढ़ूंगा। अब WooCommerce जो है वो सेटअप हो रहा है। Let's wait for it to finish. इसके बाद मैं यहाँ पर एक यूज़र नेम और एक पासवर्ड चूज़ कर लूँगा और यहाँ पर ये कह रहा है यूज़र नेम ऑलरेडी एग्जिस्ट। मैं यहाँ पर लॉगिन करूँगा अपने इस ईमेल से, कंटिन्यू विद गूगल करूँगा and yes I can continue with Google, continue. अब ये मेरा अकाउंट कनेक्ट कर रहा है। अब यहाँ पर अगला स्टेप है कि मैं कुछ प्रोडक्ट्स को ऐड करूँ, तो मैं ऐड प्रोडक्ट्स करूँगा, फिजिकल प्रोडक्ट्स पर क्लिक करूँगा। मान लो मैं यहाँ पर एक कॉफ़ी मग लिखता हूँ, तो मैंने यहाँ पर एक सैम्पल इमेज जो है वो लगा दी है। अब मैं पब्लिश करूँगा अपने इस प्रोडक्ट को। इसके बाद मैं प्लगइन्स में आऊँगा और Omnisend को इंस्टॉल करूँगा। तो मैं Omnisend सर्च करूँगा और इसके बाद मैं यहाँ पर इंस्टॉल नाउ पर क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पर Omnisend फॉर WooCommerce मैं कनेक्ट योर अकाउंट पर क्लिक करूँगा। अब इसके बाद मैं इसको अप्रूव कर दूंगा एंड फाइनली अप्रूव करके आप लोग देख सकते हो कि मैं रीडायरेक्ट हो जाऊँगा वापस से अपने इस Omnisend अकाउंट में और यहाँ से अब मैं अपने Omnisend को एक्सेस कर सकता हूँ। तो मेरा एक स्टोर है कोड्सवेयर डॉट इन जो कि कनेक्ट हो चुका है Omnisend से। अगर मैं आप लोग को दिखाऊं तो मेरा स्टोर अभी कुछ इस तरह से दिखता है। अगर मैं विजिट साइट पर जाऊं तो यहाँ पर मेरा जो WooCommerce स्टोर है वो कुछ इस तरह से दिखता है। तो मैं चाहूँ तो एस्ट्रा थीम का इस्तेमाल करके एक अच्छी सी टेम्पलेट भी ला सकता हूँ, but I keep it very simple at this point. अब Omnisend ने ऑटोमेटिकली मुझे कुछ गोल सजेस्ट किए हैं जिनको मैं एक एक करके एक्सप्लोर करूँगा। सबसे पहले है रिकवर अबैंडन्ड कार्ट। तो मैं यहाँ पर लॉन्च वर्कफ्लो पर क्लिक करूँगा। तो बेसिकली होता क्या है कि कस्टमर मान लो आपकी वेबसाइट पर आता है और उसने कुछ प्रोडक्ट में इंटरेस्ट दिखाया, उसने आपकी शॉप पर जाकर आपके प्रोडक्ट को कार्ट में ऐड किया, मान लो उसने ऐड टू कार्ट किया and finally add to cart करने के बाद उसने चेकआउट भी किया, लेकिन चेकआउट करने के बाद उसने ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लिया, यानी कि वो यहीं से कार्ट को छोड़कर चला गया।
तो उसके लिए होता है हमारे पास Omnisend का ये अबेंडन्ड कार्ट वर्कफ्लो। Omnisend की एक रिपोर्ट की माने तो अगर लोगों ने अबेंडन्ड कार्ट वाला ऑप्शन इस्तेमाल नहीं किया होता तो उनका 47 मिलियन डॉलर्स का नुकसान होता, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है। इससे भी पहले मैं क्या करूँगा कि एक थीम चूज़ करूँगा और अपने इस स्टोर को थोड़ा बेटर बनाऊंगा। तो मैं एक काम करता हूँ कि मैं थीम में चूज़ करूँगा कोई अच्छा सा ई कॉमर्स का थीम। तो let me search for e commerce और यहाँ पर ये एलाइट कॉमर्स नाम की जो थीम है इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, एक्टिवेट कर लेता हूँ एंड इसको मैंने एक्टिवेट कर लिया। वापस से मैं WooCommerce में जाऊँगा और पूरा फ्लो जो है वो कंप्लीट करूँगा। सेटअप पेमेंट्स में मैं व्यू ऑप्शंस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैं कैश ऑन डिलीवरी को इनेबल कर लूँगा। आप चाहें तो रेजर पे भी सेलेक्ट कर सकते हैं, रेजर पे पे आपको अप्रूवल लेना पड़ता है और उसके बाद आप लोग पेमेंट्स रेजर पे के थ्रू एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कैश ऑन डिलीवरी को इनेबल कर लिया। मैं वापस से यहाँ WooCommerce पे आऊँगा, ऐड टैक्स रेट्स पर क्लिक करूँगा, इसके बाद मैं यहाँ पर एड्रेस डालूंगा, इसके बाद मैं कॉन्फ़िगर टैक्स रेट्स पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर इंसर्ट रो पे क्लिक करूंगा और इसके बाद सेव चेंजेस पर क्लिक कर दूंगा। अब इसके बाद अगर मैं इसको रीलोड करूंगा चेकआउट वाले पेज को तो यहाँ पर कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन आएगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि मैं जैसे ही प्लेस करूंगा ऑर्डर कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन आएगा। अब मैं होम पेज पर जाऊँ तो देखो ये कुछ इस तरह से मेरा होम पेज दिख रहा है। तो मैं वापस से अबेंडन्ड कार्ट वाले वर्कफ्लो में आऊँगा, कंटिन्यू सेटअप पर क्लिक करूँगा। मैं यहाँ पर सिर्फ ईमेल्स का इस्तेमाल करके स्टार्ट वर्कफ्लोज पर क्लिक करूँगा और स्टार्ट वर्कफ्लोज पर क्लिक करने के बाद सिंपली मैं शो माई वर्कफ्लोज पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर Omnisend ऑटोमेटिकली एक घंटे बाद एक बार किसी ने चेकआउट किया और उसके बाद सबमिट नहीं किया फॉर्म को तो उसको ईमेल भेज देगा। How cool is that. तो अगर किसी ने सिर्फ आइटम को कार्ट में ऐड किया उसको एक ईमेल जाएगा और अगर किसी ने चेकआउट स्टार्ट किया है बट ऑर्डर प्लेस नहीं किया है उसको एक ईमेल जाएगा। Amazing, that's so good. अब मैं एक और वर्कफ्लो क्रिएट कर सकता हूँ। यहाँ पर बहुत सारे वर्कफ्लोज हैं, जैसे कि अबैंडन्ड कार्ट वर्कफ्लो है, प्रोडक्ट रिव्यूज है, ऑर्डर कंफर्मेशन है, बैक इन स्टॉक का एक वर्कफ्लो है। तो अगर कोई भी आइटम बैक इन स्टॉक आता है तो उसको एक ईमेल जाएगा कि यार आप इस आइटम को देख रहे थे, वापस से आइटम आ गया है स्टॉक में, तो आप इसको अब ऐड कर सकते हो। आप चाहो तो आप स्क्रैच से भी क्रिएट कर सकते हो अपना workflow, but most of the used workflows जो कि जनरल ई कॉमर्स में यूज़ होते हैं वो Omnisend के पास ऑलरेडी होते हैं। जैसे कि एक वर्कफ्लो का अगर मैं एग्जांपल लेना चाहूँ तो वो होगा कि जैसे ही कोई ऑर्डर प्लेस करता है वो चाहेगा कि एक शिपिंग कंफर्मेशन उसको मिले, तो आप इस वर्कफ्लो को कस्टमाइज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, शिपिंग वाला जो वर्कफ्लो है, customer enters the workflow when their order is fulfilled. एक बार ऑर्डर फुलफिल होगा तो हम चाहेंगे कि एक ईमेल जाए, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एडिट कंटेंट पर क्लिक करेंगे। जो ईमेल का कंटेंट है वो हम एडिट कर रहे हैं, जैसे कि your order is on its way. यहाँ पर आप अपना लोगो वगैरह डाल सकते हो, इसको रिप्लेस कर सकते हो अपने लोगो को, और जो भी प्रोडक्ट्स होंगे आपके वो यहाँ पर आ जाएंगे। और फिर इसके बाद यहाँ पर कस्टमर की जो इन्फॉर्मेशन होगी वो यहाँ पर आएगी और आप यहाँ पर फाइनली फिनिश एडिटिंग पर क्लिक कर सकते हो। मैंने यहाँ पर कुछ भी कस्टमाइज़ नहीं किया, बट आप चाहो तो टेक्स्ट को कस्टमाइज़ कर सकते हो। एंड या हम लोग यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर स्टार्ट वर्कफ्लो पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही मैं ये सब करूँगा, यहाँ पर एक शिपिंग कंफर्मेशन जाएगा। तो मैं इसको टेस्ट करता हूँ अभी। तो मैं यहाँ पर चेकआउट में जाऊँगा। चेकआउट में जाने के बाद मैं एक ऑर्डर प्लेस करूँगा, प्रोसीड टू चेकआउट, और यहाँ पर कैश ऑन डिलीवरी करके मैं यहाँ पर प्लेस ऑर्डर पर क्लिक कर दूंगा। तो मैंने इन्फॉर्मेशन अपनी भर दी है, कैश ऑन डिलीवरी कर दिया, प्लेस ऑर्डर कर दिया एंड फाइनली मेरा ऑर्डर प्लेस हो चुका है। अब यहाँ पर मैं अपने WooCommerce डैशबोर्ड के अंदर जब ऑर्डर्स में आऊँगा तब मैं इस ऑर्डर को फुलफिल कर सकता हूँ। तो आप देखो यहाँ पर एक ऑर्डर आ चुका है। मैं इस ऑर्डर का नाम जो है इस पर क्लिक करूँगा एंड मुझे दिख गया है कि ये ऑर्डर क्या है। तो मैं यहाँ पर इसको प्रोसेसिंग में डाल दूंगा और अपडेट कर दूंगा, और जैसे ही मैं प्रोसेसिंग में डालकर अपडेट करूँगा तो ये जो है फुलफिल हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो कि अब मैं इसको प्रोसेस कर रहा हूँ। तो एक जो ऑर्डर था मेरा वो मैंने ऑलरेडी प्रोसेसिंग स्टेटस में डाल दिया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मेरे ईमेल में Omnisend ने एक मेल भेजा है, your order is on its way, और यहाँ पर जो भी मेरा प्रोडक्ट है वो मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से आप लोग Omnisend से ईमेल्स भेज सकते हैं और इस तरह के कैंपेन्स बना सकते हैं। आप लोग Omnisend को ज़रूर ट्राई करें और इसमें बहुत सारे ऑटोमेटेड वर्कफ्लोज हैं। आप लोग एसएमएस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में मैं Omnisend को यूज़ करने का लिंक आप लोगों के लिए डाल दूंगा। आप लोग Omnisend की वेबसाइट पर जाकर साइन अप ज़रूर से कर लेना। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइज, और इस तरह के और भी वीडियोज़ अगर आप लोगों को चाहिए तो मुझे उनके टॉपिक ज़रूर बता देना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.